दोस्तों, RoyalEnfield का पहली ElectricMotorcycle जो कि एक मार्च 2024 में रिवील कर दिया गया है और इस मोटरसाइकिल को एक न्यू ब्रांड के साथ रिवील कर दिया गया है और इस ब्रांड का नाम है Flying Flea, जो कि RoyalEnfield का एक सब ब्रांड होने वाली है। और इस मॉडल का नाम दिया गया है C6 model, जो कि क्लासिक रेट्रो थीम स्टाइल के साथ लॉन्च किया जाएगा। तो आप देख सकते हो, देखने में काफी ज्यादा स्टाइलिश लग रही है। साथ ही एक जो है रेट्रो लुक जो है, जो कि RoyalEnfield का हर बाइक में हमें देखने को मिलती है, वही रेट्रो लुक आपको इस ElectricBike में भी देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको इस बाइक में काफ़ी कंफर्टेबल राइड मिलने वाली है, क्लासिक लुक के साथ भी मिल जाएगी। राउंड शेप का हेडलाइट दिया गया है जो कि एलईडी में आपको मिलने वाली है। साथ ही जो है राउंड शेप का टीएफटी स्क्रीन भी देखने को मिल जाएगी, जो कि बाइक से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाली है। साथ ही कनेक्टिविटी फीचर भी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाएगी। और साथ ही इस न्यू इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको कई सारे न्यू टेक्नोलॉजीज भी देखने को मिल जाती है। और RoyalEnfield ने टोटल 28 पेटेंट्स फाइल किया है अपने न्यू टेक्नोलॉजीज को लेकर। साथ ही बैटरी पैक की अगर बात करें तो 8 टू 10 यानी 8 से 10 किलोवाट आवर का बैटरी पैक आपको इस बाइक में देखने को मिल सकती है। हालांकि RoyalEnfield की तरफ से कुछ भी ऑफिशियल रिवील नहीं किया गया है कि बैटरी पैक कितना कैपेसिटी का होने वाली है। और रेंज की अगर बात करें तो 120 से लेकर 150 किलोमीटर रेंज आपको इस बाइक में देखने को मिल सकती है। टॉप स्पीड की अगर बात करें तो 115 यानी 115 किलोमीटर पर आवर का टॉप स्पीड आपको इस बाइक में देखने को मिल सकती है। साथ ही आपको इस बाइक में कॉर्नरिंग एबीएस भी देखने को मिलेगा, ट्रैक्शन कंट्रोल का फीचर भी इस बाइक में आपको देखने को मिल जाएगा। और ये सारे फीचर्स जो है ऑफिशियली RoyalEnfield ने बताई है। और सेफ्टी रिलेटेड कई सारे फीचर्स आपको इस बाइक में देखने को मिल जाएगी। काफ़ी लाइट वेट ये बाइक रहने वाली है और सीट की हाइट जो है वो भी काफ़ी कम हमें देखने को मिलेगी, ताकि हर एज के लोग जो है इस बाइक को कंफर्टेबली चला पाए। तो RoyalEnfield की पहली ElectricBike FF C6 आपको कैसी लगी कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। और इस बाइक का डिज़ाइन आप देख ही सकते हो, जो कि क्रूजर सेगमेंट में एक रेट्रो थीम के साथ आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको इस बाइक में फ्रंट एंड रियर व्हील में डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलेगा। साथ ही डुअल चैनल एबीएस भी आपको इस बाइक में मिल जाएगी। यहाँ पे आपको सिंगल सीट देखने को मिलती है, लेकिन डुअल सीट भी आप एज ए एसेसरी लगा सकते हो। अब सस्पेंशन की बात करें तो इसका फ्रंट सस्पेंशन आप देख सकते हो, थोड़ा सा यूनिक दिया गया है। यहाँ पे आपको गर्डर सस्पेंशन देखने को मिलती है, जो कि एक काफ़ी प्रीमियम सस्पेंशन होती है। और रियर में आपको मिल जाती है एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन। तो ओवरऑल RoyalEnfield का इस ElectricBike का लुक आपको कैसी लग रही है कमेंट पे जरूर बताइएगा। और काफ़ी सारे कलर कॉम्बिनेशन भी आपको इस बाइक के साथ देखने को मिल जाएगी। और लॉन्च डेट की अगर बात करें तो हो सकता है 2025 का एंड या फिर 2026 के फर्स्ट क्वार्टर में हमें ये बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च होती हुई दिख जाए। तो अभी लॉन्च काफ़ी देरी है इस बाइक का, अभी सिर्फ कंपनी इस बाइक को शोकेस की है और इंडिया में भी कुछ दिनों बाद जो है इस बाइक को शोकेस किया जाएगा। इसी के साथ Royal Enfield S6 model, जो कि इसी का स्क्रैम्बलर वर्जन है, उसको भी अनवील कर दिया है। और जैसे ही C6 launch होगी उसके बाद S6 को भी मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा। और S6 जो स्क्रैम्बलर वर्जन है उसके रिलेटेड अगर कोई अपडेट आती है तो मैं वीडियो के थ्रू आपको बता दूंगा। वैसे आपको FF C6 model जिसके बारे में आज मैंने आपको बताया, वो मॉडल आपको कैसा लगा कमेंट पे ज़रूर बताइए। और अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.